नमस्कार दोस्तो माई किसान दोस्त चैनल पर आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपका किसान दोस्त यह जाट दोस्तो किसानों के सामने फसल में खत्पत्वार हमेशा से ही एक बड़ी समस्या रही है और इसे हटाने के लिए किसान भाई सभी तरेकी के प्रियास करता रहता है पिछले 2-3 सालों में किसान ने बाईक के पीछे जुगाड बना कर सोयविन जैसी फसलों से खत्वत्वार हटाने का काम भी किया है बाईक पर बने जुगाड के कई सारे वीडियो हमने हमारे चैनल पर भी डाले और उन वीडियो को आप लोगों ने काफी पसंद भी किया साथ ही दोस्तों जो हमारा पिछला वीडियो था जुगाड का कार खाना जिसके अंदर बाइक पर जुगाड बनाने का काम होता है उसे तो आप लोगों ने बहुत ही पसंद किया उसके लिए आप सभी लोगों को दिल से बहुत बहुत थैंक यू दोस्तो इन वीडियो पर आपके कई सारे कमेंट्स भी मुझे मिलते रहते हैं उन्हीं कमेंट्स को देखकर आज का वीडियो में लेके आया हूँ तो इस वीडियो में दोस्तो जो जुगाड है उससे कपास, गने, मीर्च, बेंगन की फसलों में खत्पतवार हटने का काम किया जाता है तो वीडियो में हम देखेंगे किस तरीके से ये खेतों में चल रहा है, किस तरीके से ये खत्पतवार हटने का काम करता है साथ ही करसी अधिकारी की राई जानेंगे कि किस तरीके से ये जुगाड उन किसान भायों के लिए फाइदेमन साबित हो सकता है साथ ही हम बसंति लाइल जी से इस जुगाड के बारे में जानेंगे कि क्यों किसान इस जुगाड को इतना पसंद करते है क्या इसमें उन्होंने ऐसा किया है कि किसान को ये जुगाड पसंद आ रहा है तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखे साथ ही जो पाई नए हैं या फिर पेली बार हमारे चैनल पर आए हैं वो चैनल को अभी सब्क्राइब कर ले साथ ही पास आए गंटे के निशान को दबा दे ताकि खेती बड़ी और किशानों से जुड़ी जानकरी वाले वीडियो आपको मिलते रहे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों जिन फसलों को कतार से कतार में बोया जाता है और कतार की दूरी धाई से तीन फीट दूरी पर लगाई जाती है वहाँ इस जुगाड के जरिये हम आसानी से खतपतवार हटाने का काम कर सकते हैं यहां कपास के खेत के अंदर इस जुगाड के पीछे एक बलेट नुमा कल्टिविटर की तरह बनाया गया जुगाड है जिसके जरिये एक समान कतार से कतार के बीच की दूरी की जो खतपतव है उन्हें हटाने का काम किया जा रहा है और जहां दोस्तों कठोर जमिन होती है वहाँ इस जुगाड के पीछे पत्थर रखकर भी थोड़ा वजन देकर आसानी से खतपतवार हटाने का काम किया जा सकता है दोस्तों कपास के अलावा जिन फसलों को कतार में बोया जाता है जैसे मीर्च, बेंगन, गन्ना, उनके बीच में भी खत्पत्वार हटाने के लिए बाइक पर बने जुगाड का इस्तिमाल किसान भाई कर सकते हैं, इसके अलावा किसान भाई अपनी आवसकता अनुसार इस जुगाड की साइज में परिवर्तन भी करवा सकता है, दोस्तों ज जानते हैं करसी अधिकारी इसके बारे में क्या कहते हैं? जुगाड तकनिकी माजम से जिसमें कम पेशर में अधिक फाइदा किसान भाई हो सके इनके लिए बनाया है, जो जैसे ही हमने कपास पोदा वो दिया, उसके बाद जो खपतवार आता है, उस खपतवार नश्ट करने के लिए हमने ये बनाया है, ये काफी किसान भाई इसको को पसंद कर रहे हैं और काफी किसान बहीं को ले चुके हैं और इनमें क्या होथा है林ع को समझ आप इसकी हिति कंधेगर डिधा क मैं किसान जी दिधाएं अपनी केती कर रहे हैं विशेश करके कपास के पसल के लिए काम आता है यह इसकी दूरी 45 cm है पोदे से पोदे की दूरी भी 45 cm है और लाइन से लाइन की दूरी भी 45 cm है अगर मालो इसके बीच में कोई खरपरतवार है तो उसको सफ़ई करने के लिए 4-5 मजदूर परती बिगा यानि एक हेक्टर में 15-20 मजदूर लगाए जाते हैं तब जाकर के इसकी कपास की सफ़ई होती है अगर किसान चाहे तो इस उपकरन से मतलब एक हेक्टर में लगबग 200-200 रूपया हेक्टर के हिसाब से खर्चा करें पेट्रोल ता तो इसको चला करके खरपतवारों को साब कर सकते हैं अगर मालो इसको नहीं चलाएगा किसान और वीडी साइड यानि खर्पतवार नाशी का उप्यों करेगा तो उसको 1000-1200 रूपय तक परती हेक्टर का खर्चा आएगा मगर इसके चलाने से जमीन भी साब रहेगी जमीन खराब नहीं होगी परियावरन खराब नहीं होगा और इसका जो बहुत बहुत दन्यवाद दिविलाल जी आपको दस्री जान कर दिए राम राम साथ चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं बसंति लाल जी से कि उन्होंने इस जुगाड में ऐसा क्या किया है जिसके माध्यम से किसान भाई इसे जादा सिंख्या में खरिद रहे हैं और अपने खेतों में उप्योग कर रहे हैं इसके अंदर किसान भाई कपास, मिर्ची और बेंगन इन फस्रों में खपतवार हटा सकाए इसके अलावा क्या होगा कि इसके अंदर फोल्डिंग हमें टिलर बनाए तो टिलर ये फोल्डिंग है ये टाइवाली टाइल यहाँ पे लग जाएगी और बीच में एक आईलोर ह होगी वह बीच में लग जाएगी और ये वाली टाइल यहाँ पे लग जाएगी बाद में दो साफ्टे हम अलग से देते हैं वह साफ्टे अंदर लगाने से टायर चोड़ाई ज्यादा हो जाएग फिर ये जो जुगाड़ी है मल्टी परवद हैं या वापस इसको सोयाबि मुपली चना और मक्य में आचानी से खुपतवार के दुबारा हटाएगा से और इसको आप देख सकते हैं उसमें एक नीचे ब्लेद मुमा तिक्षी ब्लेड लगी हुई है ये जो मेर्ची और बेंगन और कपास और घन्ने के अंदर जो खुपतवार आता है उसको हटाने क ब्लेड है तो r妳माकरिश्ड ना मांश्भास को हमने 1503 के अंदर कर अप उसको आर्पियम घैस करके आर्पियम थालि में चेक्स करके बना देते इसके बाद ये खैतों में कारी करने म doctor यह हमारी सबसे बड़ी खाशिया देथी है कि सो सिसी की भाई को हम 122 में कर्वट करते हैं उसके बाद इसको मल्टी परबच के लिए किसानों के लिए ज्यादा फाइज है ज्यादा फाइदा हो से कि एशे हम करशी उत्तरन जुगार की तक्नी की वाजिन कमाएब और ये काफी किसानों को पसंद भी आ रहा है और इसमें काफी किसान भाईयों को खाईदा दोस्तो इस जुगार के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप स्क्रिन पर दिये हुए नंबर से बसंतिलाल जी से संपर्क कर सकते हैं और उनसे संपर करने का जो समय है वो है साम 7 बज़े से लगा कर रातरी 9 बज़े के बीच में आप इनसे बहतरिन बाचित कर सकते हैं तो दोस्तो उमेद करता हूँ कि आज का यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा और दोस्तो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें अन्य किसान बयों तक सेर करें और जो बाई नए हैं वो बिना चैनल को सब्क्राइब किये ना जाए तो दोस्तो जल्द मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में तब तक के लिए जै भारत जै किसान